Hello student, welcome to Trishul defence academy. Trishul defence academy में आपका स्वागत है। बहुत बहुत मुबारक हो आपको। जैसा कि आपको पता है कि NDA 1 और NDA 2 2020 जो इस बार पहली बार ऐसा हिस्ट्री में हुआ है कि एक साथ होगा एग्ज़ाम। अभी तक आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ था कि NDA 1 और NDA 2 एक साथ रखा गया हो। पहले तो मैं उन बच्चों को बहुत कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा कि जिन्होंने फॉर्म अपना भर दिया था अप्रैल में, 19 अप्रैल को आपका एग्ज़ाम होना था, जैन में आपने फॉर्म भरा था, तो वो बच्चे अब एडमिट कार्ड के लिए तैयार हो जाएं अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए। देखिए कि जब भी कोई ऐसी नोटिफिकेशन आती है कि जब आ, कोई बड़ी न्यूज़ होती है स्टूडेंट से रिलेटेड, और स्टूडेंट भी उसके लिए लगातार अलग-अलग चैनल्स पे, अलग-अलग अपने पोर्टल पे ढूंढते रहते हैं कि अब क्या होगा, अब डेट आ गई है, NDA 1 NDA 2 साथ में होगा, तो तमाम तरीके के सवाल आपके मन में आते हैं, स्टूडेंट के मन में आते हैं। उसका आंसर हम लोग लगातार कोशिश भी करते हैं, क्योंकि कमेंट भी बहुत से स्टूडेंट लगातार वीडियो पे करते हैं कि सर ये मेरी क्वेरी है और मुझे करना है। तो पहली बात तो आप ये समझिए कि जब भी कोई नोटिफिकेशन आती है तो उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस हमेशा होते रहते हैं, क्योंकि जब चेंजेस का मेरा कहने का मतलब है कि कुछ बच्चों के डाउट अलग हैं, कुछ के डाउट अलग हैं, तो उस डाउट को क्लियर करना हमारा एक फ़र्ज़ बनता है कि अब आपका वो डाउट हम क्लियर करें। जैसे कि कल हमने जो वीडियो डाला था जब नोटिफिकेशन आई थी कि NDA 1 और NDA 2 एग्जामिनेशन एक साथ होगा, तो उसमें काफ़ी क्वेरीज थी बच्चों की, तो वो क्वेरीज आज मैं इस वीडियो में सॉल्व करूँगा। एक कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ रिगार्डिंग NDA 1 और NDA 2 कि पहली बात तो आप ये समझिए कि एग्ज़ाम एक, एक ही दिन हो रहा है, दोनों पेपर NDA 1 और NDA 2 का। तो जो बच्चों ने अप्रैल में फॉर्म भर दिया था, फॉर एग्जांपल आपने जनवरी में फॉर्म भरा था और अप्रैल में आपका एग्ज़ाम होना था 19 तारीख को, तो अब आपको क्या करना है कि जनवरी वालों बच्चों ने जिन्होंने फॉर्म भरा है उन्हें अब दोबारा फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इस बात को नोट करिएगा कि अब आपको फॉर्म भरना नहीं है दोबारा, क्योंकि बहुत से बच्चे ये सोच रहे हैं कि हम NDA 2 का भी फॉर्म भर दें, क्योंकि हम ये कह सकते हैं इस बार कि ना ये NDA 1 है ना ये NDA 2 है, ये NDA 2020 है, जो कि एक ही एग्ज़ाम हो गया है, तो इसका हम नाम देते हैं NDA 2020। तो 1 और 2 को लेके आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जिन बच्चों ने फॉर्म ऑलरेडी भरा हुआ है वो बिल्कुल भी एकदम परेशान ना हो कि हमें फॉर्म फिर से भरना पड़ेगा, नहीं, आपको सिर्फ अब एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। अब बात करते हैं NDA 2, जैसा कि मैंने बताया कि NDA 2 की भी डेट साथ में है। अब जिन बच्चों ने फॉर्म नहीं भरा है, जिन्हें अप्रैल में एग्ज़ाम देना था लेकिन वो किसी कारणवश फॉर्म नहीं भर पाए, तो वो ये जान लें कि अब आपको 10 जून को नोटिफिकेशन रिलीज़ होगी। यूपीएससी की वेबसाइट पे आपको जाना है, वहाँ नोटिफिकेशन देखिएगा और वहाँ पे नोटिफिकेशन रिलीज़ होगी 10 जून को कि अब आपको NDA 2 का एग्जामिनेशन एप्लीकेशन फॉर्म आ गया है। उस एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको जाना है, आपकी कुछ डिटेल्स होंगी, वो भी हम आपको स्टेप बाय स्टेप अगले वीडियो में बताएंगे कि फॉर्म कैसे भरा जाता है। अगर उसमें आपको कोई परेशानी होती है तो आप हमारे डेडिकेटेड नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं और क्वेरीज़ को अपनी आसानी से पूछ सकते हैं। तो जब आप 10 जून को फॉर्म ओपन होगा भरेंगे, 30 जून तक का आपको टाइम दिया गया है। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि बच्चे जब फॉर्म निकलता है, जैसे कि 10 जून को फॉर्म निकला तो आप वेट करते हैं कि अब 12 को भर देंगे, 15 को भर देंगे, 20 को भर देंगे, लेकिन ऐसा मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए। जितनी जल्दी हो सके अगर आपको एग्ज़ाम देना है, आपने दृढ़ निश्चय ये कर लिया है कि सर मुझे एग्ज़ाम देना ही देना है, मुझे तैयारी करनी ही करनी है, तो आपको जैसी ही फॉर्म ओपन हो तुरंत आप उसको भर के एक टेंशन मुक्त ये हो जाइए कि हाँ मैंने अब अपना फॉर्म भर दिया है, अब फॉर्म से मैं मुझे छुटकारा मिल गया है, अब मुझे अपने पढ़ाई में लगना है। तो जैसी फॉर्म आएगा आपको भरना है, उन बच्चों को भरना है जिन्होंने NDA 1 का फॉर्म नहीं भरा था। जैसे ही आप फॉर्म भरेंगे सेम प्रोसेस वही है कि आपका भी एडमिट कार्ड आएगा और एडमिट कार्ड में आपकी डेट, आपका लोकेशन लिखा रहेगा कि आपको एग्ज़ाम देने कब जाना है। तो ये सबसे बड़ी जो कन्फ्यूज़न थी बच्चों की कि NDA 1 मैंने भर दिया है तो क्या मुझे NDA 2 का भी फॉर्म भरना होगा? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब आपको NDA 2 का फॉर्म नहीं भरना, ये जॉइंट एग्ज़ाम है, इस बात का आपको इस बार ध्यान रखना है। जॉइंट का मतलब हुआ कि NDA 1 वाले बच्चे NDA 2 का फॉर्म अब नहीं भरेंगे, सिर्फ वही बच्चे फॉर्म भरेंगे जिन्होंने NDA 1 का फॉर्म नहीं भरा था। तो ये मेरे हिसाब से कन्फ्यूजन आपकी क्लियर हो गई। दूसरी एक कन्फ्यूजन थी कि सर इसके एडवांटेज डिसएडवांटेजेस क्या हैं। एडवांटेज डिसएडवांटेजेस मेरे हिसाब से तो कोई नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे कि बहुत से बच्चे ट्वेल्थ अपेयरिंग के समय थे, जब होंगे तो हो सकता है उन्होंने जनवरी में फॉर्म भरा हो, तब वो ट्वेल्थ कर रहे थे। अब क्या है कि अब आपका ट्वेल्थ कंप्लीट हो चुका है, मैक्सिमम पेपर्स हो चुके हैं, ट्वेल्थ आपका कंप्लीट हो चुका है, तो अब आप एक ट्वेल्थ के एग्जाम से भी मुक्त हो गए हैं और अब आपको NDA 1 का एग्जाम देना है। अब आप एज अ पासिंग कैटेगरी में ट्वेल्थ पास की आ गए हैं। दूसरा कि जो बच्चे अब NDA 12 अभी ट्वेल्थ अपेयरिंग में हैं, जिनका ट्वेल्थ अभी अभी रिसेंटली हुआ है, अगर आपने फॉर्म जनवरी का नहीं भरा था तो अब आपको मौका मिल रहा है जून में फॉर्म भरने का। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा, बहुत सुनहरा मौका है इस चीज़ का फ़ायदा उठाने का, इस चीज़ का लाभ उठाने का। दूसरी बात मैं ये करना चाहता हूँ कि जैसे मैंने फॉर्म की आपको बात बता दी जून के बारे में कि फॉर्म आएगा, अब आपको करना क्या है कि सितंबर में एग्ज़ाम होना है 6 तारीख को, यानी कि 6 सितंबर को NDA 1 और NDA 2 दोनों का एग्ज़ाम होगा। अब बात आती है कि सिटीज़, जैसे बड़ी बड़ी सिटीज़ होती हैं वहाँ एग्ज़ाम होते हैं, तो अब आपको प्रिकॉशन भी लेना रहेगा जाते समय, NDA का एग्ज़ाम देते समय। हो सकता है कि इस बार एडमिट कार्ड में प्रिकॉशन कैटेगरी भी आए कि आपको अपने साथ क्या-क्या चीज़ें लेके जानी है जो कि मैंडेटरी होगी मेरे हिसाब से, जैसे कि आपका मास्क हो गया, ग्लव्स है, सैनिटाइज़र है, ये सब आपको लेके जाना होगा। तो एडमिट कार्ड में जो भी चीज़ लिख के आएगी आप उसको ढंग से ज़रूर पढ़िएगा। ऐसा ना हो कि आपने फॉर्म भरा, आप बहुत मुश्किल से अपने लोकेशन पे एग्ज़ाम देने पहुंच भी गए, लेकिन एडमिट कार्ड आपने ढंग से नहीं पढ़ा था, उसकी वजह से आपकी कोई चीज़ छूट गई और आप जब वहाँ पहुँचे वो चीज़ अगर आपसे मांगी गई और वो आपको नहीं मिली। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया, मास्क, सैनिटाइज़र, ग्लव्स, ये सब अब प्रिकॉशनरी ही चीज़ें हैं, एक मैंडेटरी चीज़ें हैं जो कि आपको रेगुलर डेज़ में भी यूज़ करनी है। और ये तो आप अपने शहर से बाहर निकलेंगे एग्ज़ाम देने तो ये चीज़ आप ज़रूर कैरी करिएगा। ये मैंने अपने हिसाब से बताया है कि ये एडमिट कार्ड में इस बार पॉसिबिलिटी है कि ये चीज़ लिखी हो। दूसरी चीज़, देखिए कि अब आ, क्या है कि जो बच्चे सितंबर का एग्ज़ाम देना चाहते हैं उनके पास समय अब देखिए कम बचा है, क्योंकि अब जून इस समय चल रहा है, जुलाई, अगस्त और सितंबर छः तारीख को एग्ज़ाम ही, तो दो महीने ही आपके पास सिर्फ बचा हुआ है। इस दो महीने में अब आपको सब कुछ भूल के, जिसका सपना है कि मुझे सर NDA एग्जामिनेशन अपना रिटर्न क्लियर करना है, तो इस बात का ये ध्यान रख लें कि यही सही समय है। इस दो महीने के अंदर अंदर आपको अपनी पूरी तैयारी करना है। जो बच्चे लगातार हमारे ऐप से भी तैयारी कर रहे हैं वो भी अपनी तैयारी लगातार कंटिन्यू करते रहें और अपने अब लक्ष्य से आपको बिल्कुल भी भटकना नहीं है। दूसरी चीज़, मैं वैकेंसी की बात कर लेता हूँ तो vacancy as compare to last year इस बार बढ़ी है। 418 NDA 1 की वैकेंसी है, 418 NDA 2 की वैकेंसी है, तो दोनों मिला के अगर आप काउंट कर लें 418 418, तो वैकेंसीज भी आपकी इस बार बढ़ गई है, सीट्स आपकी NDA की बढ़ा दी गई है। NDA रिटन एग्जामिनेशन देखिए होता क्या है कि आप अगर क्लियर कर लेते हैं तो वहीं पे कहानी ख़त्म नहीं होती। अब आपको ssb interview की भी तैयारी करनी है। ssb interview की तैयारी करने के लिए आपको करना क्या है कि पहली बात तो अपने आप को भी उस हिसाब का बनाना पड़ेगा कि अगर मैं इंटरव्यू देने जा रहा हूँ तो मेरे अंदर इतना कॉन्फिडेंट, इतनी चीज़ें हैं कि मैं इंटरव्यू को फेस कर सकूँ। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी इंग्लिश भी बहुत अच्छी है, बोलने में भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन इंटरव्यू फेस करते समय वो बाहर हो जाते हैं। उसका कारण शायद आपको नहीं पता है। उसका कारण ये होता है कि आपको चीज़ें पता नहीं है कि मुझे ssb interview में जाके वहाँ पे करना क्या है। उसके लिए आपको trishul defence academy एक बहुत अच्छा मौका देता है। इधर भी इस तो Lockdown में हम लोग every Sunday wing commander Anoop Mehrotra sir की क्लास लगातार सेशन दे रहे हैं, जिससे कि आप फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप यूट्यूब चैनल हमारा सब्सक्राइब करे हुए हैं और trishul defence academy का फेसबुक पेज अगर आपने लाइक करा है तो आपको नोटिफिकेशन आती है, आप सेशन को अटेंड करिए। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सेशन है, ये आपकी एसएसबी में हेल्प करेगा। तो बच्चों जब भी कोई नोटिफिकेशन आए तो आप बिल्कुल परेशान मत हुआ करिए उस चीज़ को लेके, क्योंकि बहुत सी ऐसी न्यूज़ आने लगती है जिसको लेके आप कंफ्यूज होते हैं। तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, एकदम रिलैक्स होके माइंड को अपने रिलैक्स रखना है, क्योंकि एज अ स्टूडेंट जब आपका माइंड रिलैक्स होगा तभी आप फोकस्ड होके पढ़ाई कर सकेंगे। trishul defence academy लगातार ये कोशिश करता आ रहा है और करता रहेगा कि जब तक हमारे पास स्टूडेंट आते जा रहे हैं, जो तैयारी करना चाह रहे हैं, फौज में जाना चाह रहे हैं, उनके साथ त्रिशूल चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, उसी दृढ़ निश्चय से लगा हुआ है कि हम बच्चे का सिलेक्शन हर हाल में करा के रहें। अगर हम बात करते हैं बेटा ऑनलाइन की, देखिए ऑनलाइन में कंफ्यूजन स्टूडेंट को ये है कि मुझे लाइव क्लास नहीं मिलती है, मैं कैसे पढ़ूँ, मेरे पास ई नोट्स नहीं है, मेरे पास बुक्स नहीं है। तो बेटा ये कंफ्यूजन क्रिएट आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको करना क्या है कि आप ऐप डाउनलोड करिए, आपके पास सब प्रॉपर ई नोट्स आएगा, लाइव क्लासेस आपको मिलेगी, रिकॉर्डेड वीडियोज़ आपको मिलेंगे। बस आपको इसको एज अ ऑफलाइन तरीके देखना है। ये नहीं कि मैंने ऑनलाइन करा है तो मैं एकदम उस चीज़ को ऑनलाइन ही मानता रहूँ। जब तक आप उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि मेरा ये चीज़ें ऑफलाइन तरीके से ही चल रहा है, तो आपको हमेशा ये कन्फ्यूजन ऑनलाइन और ऑफलाइन के बीच में रहेगी। ऑनलाइन क्लासेस भी as it is same class offline है, वही बच्चे टीचर पढ़ा रहे हैं आपको, वो टीचर क्लास में आता है, बस आप क्लास के सामने बैठे नहीं होते हैं, लेकिन पढ़ाता वो उसी जज्बे से है, उसी तरीके से है कि आपको उनकी बातें पूरी समझ में आए। तो अगर आपको ऑनलाइन क्लासेस करनी है, देर मत करिए, जल्द से जल्द trishul defence academy का ऐप डाउनलोड करिए, उसमें जाइए और कोर्स को परचेज़ करिए। अगर आप NDA करना चाहते हैं, एयरफोर्स करना चाहते हैं, कुछ भी कोर्स करना चाहते हैं, जो आपके मनपसंद कोर्स हो उसको परचेज़ करके पढ़ाई में बिल्कुल लग जाइए। जाने से पहले मैं ये एक बात कहना चाहता हूँ कि बेटा अगर अब आपको लक्ष्य सिर्फ अपना NDA 1 और NDA 2 का रखना है, जिससे कि आप एक बेहतर तरीके से एग्ज़ाम दें और एग्ज़ाम देने के बाद ssb interview की भी तैयारी आपको करनी है। तो इन दोनों की तैयारी अगर आपको करनी है, trishul defence academy आपके साथ खड़ा है, आपकी हर हेल्प करने के लिए खड़ा हुआ है। कोर्सेज हमारे बहुत रीजनेबल रेट में हैं, तो trishul defence academy की ऐप जरूर डाउनलोड करें, उसको एक्सप्लोर करें, उसमें फ्री कंटेंट्स देखें, सेटिस्फाई हो तुरंत आप कोर्स परचेज करके तैयारी में लग जाएँ। और अगर आपको कोई क्वेरी हो, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, वहाँ पे मैं आऊँगा, आपका रिप्लाई करूँगा। जो चीज़ DEFENCE से रिलेटेड जुड़ी हुई है, अगर उसका मुझे आंसर नहीं पता होगा तो स्वयं wing commander Anoop Mehrotra sir detailed information आपको उसकी देंगे। तो अब आपको संकल्प ये लेना है अपना कि मुझे अपने हर हाल में NDA 1 का अगर मैं पेपर देने जा रहा हूँ, चाहे ये पहली बार मेरा पेपर हो चाहे दूसरी बार हो, तो मुझे इस बार सफलता लेके आना है। trishul defence academy आपको बधाई देता है, आपको कॉन्ग्रेचुलेट करता है कि आप एक सफल फौजी, एक सफल ऑफिसर बन के निकलें, जिससे कि अपना आप नाम रोशन करें, अपने परिवार का नाम रोशन करें, अपने देश का नाम रोशन करें। trishul defence academy लगातार हर स्टूडेंट के साथ लगा हुआ है जो यहाँ आते हैं और जो हमारे चैनल पे भी हैं, जो आउटसाइडर हैं, उनकी भी हेल्प लगातार त्रिशूल कर रहा है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, stay safe, stay at home. नमस्कार।